पिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा अब दूमिने के रूप में मेरा अचूक अस्त्र उस देवियों की देवी परबार करेगा अब रश्मी प्रभा के माध्यम से मेरी भक्ती भी माता परा शक्ति श्री माता ललेता तक पहुच जाएगी माता के जगराते में जाना है कई मेरे यहाँ पहुचने तक भूर ना हो जाए क्योंकि यदि ऐसा हो गया तो जगराता तो संपन हो चुका होगा यदि मुझसे देर हुई तो आपके पुश्वे माता तक ना बोचा पाने के लिए मुझे शमा कीजेगा गनेश्ची नहीं, मैं ऐसा कदा पी नहीं होने दूँगा मैं तो जैसे उदने लगी हूँ मेरे पेरो तले की दर्टी जैसे अपने आप चलने लगी हो वाँ, ये तो चमतकार हो गया मेरे छोटे बग इदने बड़े हो गये आहा, अब तो माता के निकट मैं शीकर पहुच जाओंगी कितना अनन्द आया और मैं यहाँ फॉस भी गई अब मैं सुशाल रद पे कैसे चड़ूंगी और माता के निकट बोला कैसे पहुच सकूंगी अब तो मैं भी इस बालिका की सहायता नहीं कर सकता क्योंकि माता की सभा में तो उनकी इच्छा से ही प्रभेश प्राप्त होता है इसलिए अब तो माता हिसायता कर सकती है ये पदम पुश्व कहां से प्रकट हो गए ये तो इतना विशाल है मैं इस पर खड़ी भी हो सकती हूँ जो भक्ती भाव से माता के द्वार पर पहुच जाए माता उसे कभी निराश नहीं करती उसे अपने निकट आने का उसर अवश्य प्रदान करती है जिसके अंतर में धर्म का वास होता है वो किसी भी अवस्था में उसका पालन करता है जैसे कि पुत्र गनेश जिस पर अब ना किसी की द्रिष्टी है और ना ही ध्यान फिर भी वो पूर्ण निष्ठा से अपने वचन का पालन करते हुए मोतक घ्रहन करा है झालCR निज ऑुर्ण दिस अथ्चर करते हादा अब वहाँ पहुँचकर विस्फोर्ट करूंगी में जिसकी मुझे प्रतीक्षा है तुमनी वहाँ उस विनाश का द्रिश्य का प्रस्तुत करेगी मेरी सेना भी अधीरतार से परतीक्षा कर रही है उस संकेत का हुँँचकर द्रिश्य का द्रिश्य का द्रिश्य क्या रही है मेरी बेहन धुमिनी सेना के मद्धे में पहुँच चुकी है और विस्थोट होने वाला है सावधान हो जाओ और अपनी मशाले जला लो मेरी सेना से अब इन देवियों का ये अंतिम युद्ध होगा दुष्ट भंडासुर छल से रात्री काल में आक्रमंट कर युद्ध के नियम विभंग कर रहा है जबकि उसकी अपनी पुत्री माता के रत पर है झाल झाल में कर लुद्ध कर युद्ध कर रहा है झाल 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 तो भाग कर क्या रही है अब तक इन देवियों को हगने की लप्तों से केरा होना चाहिए था किन्तों तो मिनी मेरी त्विष्टी सही हो चले है यह उनसे देखता हूँ वो ही कही होगी वो तो मिनी उन पर नहीं अपने साचरण से मुझ परागात कर रही है आज मैं वेफल नहीं हो सकता मुझे किसी परकार इसका ध्यान कहीं और भाठकर इसके इस बजन को रोपना होगा तब ही दुमीनी इस सम्मोहन से मुक्तों कर अपने काज को पूर्ण करेगी हाँ किन्तु इस से कहीं तेविया साफधान न हो जाएं हो सकता है किन्तु इतना तो चलता है क्योंकि दुमीनी पुने अपने कारे पर केंद्रित होगी जो एक शण में विस्पोट कर इंडेवियों का सर्वनाश कर हमारे कारे को सब्दल करतेगी तब साफधान होकर भी इनका कोई लाब नहीं होगा जोखश्माव लोगतान होगा जोखश्माव छिस्विग tuvर याउँ जोखश्माव जोखश्माव मेरी पुत्रे वहां क्यों और क्यासे पुचके अरश्मी प्रभा को ही संकित में डाल दिया मैंने मैं इस दुर्खटना से इस परखार उसकी रक्षा करूँ आज तेरा जगराता माता आज तेरा जगराता आज तेरा जगराता माता यह कहां खो गई थी मैं मुझे अवेकागर रहकर अपना कार्य पूर्ण करना चाहिए अब किसी से प्रभावित हुए भी न अपना विस्थोर्ट करूँगी मैं माता मुझे भी आपके दर्शन करने मुझे आपने निकट आने का मार्क दिखाईए न माता यह तो सुता ही मार्क बन गया मेरी प्राधना सुनने के लिए आपको अने को धन्यवाद माता कुछ हीक्षणों में यहां सब भस्म हो जाएगा नहीं अभी नहीं अभी ऐसा कादापी नहीं हो सकता यह विस्पोर्ट रोगना होगा मुझे दूमनी तो अब विस्पोर्टक का रूप ले रही है अपने सुप के लिए भंडास और बेहन के प्राणों की बली कैसे दे सकता है और बेहन ही नहीं अब तो उसकी योजना उसकी पुत्री के प्राण भी ले सकती है तो क्या इस दुष्ट भंडास और के लिए ये भी चलता है तेरी पुत्री उसका स्ने मुझे अभी प्राप्त हुआ है उसे मैं गदापी नहीं को साँ गदापी नहीं कोऊँगा मैं उसे करने ही तू माता के रत पर है और अब भंडा सुर्वी उसी दिशा में बढ़ रहा है किन तू माता के मुखपर ऐसे संकट के समय में भी सहज मुस्कान है माता ये कैसी लीला है आपकी संभाव है कि ये दुष्ट आपके दर्शन पाकर भक्ती में लीन हो जाए और सुधर जाए इस देवी के दर्शन से ही दूमिनी अपने बत से बटा गई तो मैं भी अपनी दृष्टी इस पर ना बढ़ने देकर सुयम को इस देवी की माया से अपने आपको सुरक्षित रखोंगा शत्रू है हमारे मध्य तो मिनी वी आके पहुँच रही है इसकी विस्पोर्ट में अतिक समय शेश नहीं है बंडासुर को भी अंततह डेवी ललीता के दरबार में आना ही पड़ गया माता की लीला भी अधुत है वो चाहे तो असंभव को भी संभव कर सकती है गनेश्ची न जैसा वर्णन किया था उत्नए दिव्य और सुन्दर सरूप है माता का बड़ी लाल बिंदी से उनका मस्तक सूसो भी थे हातों और कलाईयों के सुन्दर अभुशन उनके दिव्य रुप को ऊधuju निकार रहे हैं माता के कानश्ची के खुषुन भी कितने सुन्दर है गनेश्ची न讲ता माता uphold है ये तो फिर यह तो हमारी भी माता हुई तब तो मैं गनेश्ची के पुष्व उन्हें समर्पित कर उनके ऐसे कांगे अभुशन को मांगी सकती हूं मैं मुझे पूर्ण विश्वास है माता कि दुष्ट भंडा सोर यदि आपके शनिक दर्शन भी पाले तो वो अधर्म को भूल कर धर्म के मार्ग पर आजाएगा किल्टु यह उसका दुर्भाग्य है कि वो आपके दर्शन करने से ही बच रहा है तुम ने अप्शीक रही भी स्पोर्ट कर देगी अर्थात मेरी पुत्री रेश्मी प्रवा के प्राण संक्रत में है मुझे इसे वहाँ से दूर करना ही होगा रुको कौन हो तुम? क्यों आई हो यहाँ? मैं कौन हूँ? और यहाँ क्यों आई हूँ? यह तो अब तुम सबको शिग्रव्यात हो जाएगा माता को बता दूँगी यह पुश्व गनेश से नहीं है क्यों आई हूँ झाल क्यों आई झाल प्याँ क्या भंड़ा सो वो बाली का एक निर्दोश भक्त है में उसे कोई हानी नहीं पहुचनी चाहिए तुम्हें हानी पहुचाने से अब मुझे कोई नहीं रोग सकता धूर हो जाओ यहां से मेरे कारण जेश्ट आहत हो यह मुझे सुईकार नहीं मुझे देद्टा उसे कि वह झाला जब मुझे लगया जएग मुझे देद्टा चिंता एवं चिता में मात्रेक बिंदू का अंतर होता है मनुष्य प्रियास करें तो चिंता ही मिट सकती है अन्य था बिंदू तो स्वता ही मिट जाता है मेरी संपूर सेना मेरे देखते देखते ही नश्ट हो रही है